Very good evening class. जल्दी से आइए फटाफट, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो देखिए, जैसे कि हम लोग इसके पहले मेरे एक लेक्चर आया होगा अबाउट, आप अगर देख रहे होंगे तो फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में मैंने ये लेक्चर लाया था और उसके बाद मैं अब ये लेक्चर ला रहा हूँ। क्यों? क्योंकि हम लोग को इसको भी कवर करना है। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखना है भाई आज आज हम लोग को देखना है World Geography With Map. जैसे कि आपको याद होगा कि मैंने बहुत सारे टॉपिक, फटाफट आ जाइए सभी लोग, फटाफट आ जाइए, स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो आज एक टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग, जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, कभी-कभी टॉपिक भी बीच में ले आते हैं, ठीक है। I welcome you all in Mahendra's official YouTube channel. फटाफट सभी लोग आ जाइए, फिर आगे बात करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे आपको याद होगा कि मैंने आपको यहाँ पर बहुत सारे कॉन्टिनेंट के, सॉरी, बहुत सारे कॉन्टिनेंट बताए थे और कॉन्टिनेंट से रिलेटेड कुछ बातें भी करनी थी हम लोगों को। तो यहाँ पे मैं बहुत सारी चीज़ें लेकर आया हूँ आज आपके सामने। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे, लास्ट टाइम मैंने कहा था, डिस्कस किया था, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट को डिस्कस किया था। उसके बाद मैंने आपको बताया था कुछ क्विक रिविजन ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि अल्फ्रेड वैगनर ने 1912 में बताया था कि बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट था जिसका नाम पेंजिया रखा था इन्होंने। एक ये हाइपर हाइपोथेसिस थी एक तरीके से, कहने का मतलब एक परिकल्पना थी जो कहीं ना कहीं साक्ष्यों पर आधारित थी। अब इसके चारों तरफ एक ओशन था जिसका नाम था पेंथालासा। तो इसी के चारों तरफ यहाँ पे क्या हुआ कि इन्होंने बहुत सारी थ्योरीज दी जो बाद में डिस्कार्ड हो गई थी। ये, ये जो कॉन्टिनेंट थे ये अलग-अलग कैसे हुए, इसके बारे में उन्होंने बताया था। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे फटाफट सभी लोग आ जाइए, ओके। और फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा, कमेंट में भी आइएगा फटाफट। चलिए आगे बात करते हैं। देन आफ्टर यहाँ पर अल्फ्रेड वैगनर भाई साहब ने यहाँ पर ये सब क्लियर किया। तो इन्होंने कहा कि इधर टाइडल की वजह से, मतलब टाइड्स की वजह से, ज्वार की वजह से, gravitation force of sun and moon की वजह से वाटर ने यहाँ पर तोड़ दिया होगा इतने बड़े कॉन्टिनेंट को। नहीं, कई लोगों ने कहा कि ऐसे ही हो ही नहीं सकता। फिर यहाँ पर हुआ ग्रेविटेशन, क्योंकि पोल्स पे ग्रेविटेशन ज़्यादा होती है तो हो सकता है कि ग्रेविटी के कारण यहाँ पर सारे के सारे कॉन्टिनेंट पोल की तरफ खींच रहे होंगे। जैसे कुछ कॉन्टिनेंट क्या है तो नॉर्थ की तरफ जा रहे हैं, कुछ कॉन्टिनेंट यहाँ पे साउथ तरफ जा रहे हैं। फिर यहाँ पर बताया था बॉयंसी, मतलब एक तरीके उपतवन पल को यहाँ पर बताया था इन्होंने। फिर उन्होंने कहा कि जो लॉरेशिया था उससे यहाँ पर आ, बहुत सारे, सॉरी, दो पार्ट में बटा होगा, लॉरेशिया और गोंडवाना। आज के समय पर इन सारे देशों को हम लोग देख सकते हैं कि ये इनसे बने हैं। I hope ये हम लोग देख कर आ रहे थे। लास्ट लास्ट टाइम मैंने यहाँ पर आपको बताया था यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन कैसे बना हुआ है, सारे कॉन्टिनेंट मैंने बताया था, उसके बाद पॉपुलेशन वाइज भी बताया था, फिर ओशंस बताए थे आपको, आपको अगर याद होगा। और फिर कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पर हम लोगों ने बफिन बे, जैसे फॉर एग्जांपल हडसन बे, जैसे फॉर एग्जांपल लैब्राडोर सी, ये देखो ये लैब्राडोर सी, लैब्राडोर सी बहुत इंपॉर्टेंट है और यहीं से आपकी एक कोल्ड करंट जाती है जो कि जिसको लैब्राडोर करंट भी बोल देते हैं। यह ग्रीनलैंड दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड, वर्ल्ड लार्जेस्ट आइलैंड, दुनिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट आइसलैंड, आइसलैंड लिखते हैं, आइलैंड बोलते हैं, ठीक है। I hope यहाँ तक क्लियर है। फिर यहाँ पे नॉर्वेजियन सी हो जाता है, यहाँ पर ये पूरा का पूरा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ है ये सारी की सारी, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज़ है, जैसे कि हम लोग यहाँ पर बाल्टिक सी पर बात कर देते हैं, बाल्कन सी पर बात कर लेते हैं, यहाँ पर बैरेट कारा सी, उसके बाद यहाँ पर आप चलिए चुक्की सी, और फिर यहीं पर होता है सर बैरिंग स्ट्रेट, आपको याद होगा, मैंने बताया होगा आपको।
दैट आफ्टर ये देखिए यहाँ पर बताया है मैंने, ठीक है, बैरिंग सी। फिर यहाँ पर मैंने बताया sir Isthmus of Panama, Mexico, Gulf Mexico, Caribbean Sea, ठीक है, ये सब बहुत सारी बातें कर रहे थे। दुनिया का हॉटेस्ट डेजर्ट पे बात करी थी हम लोगों ने, सहारा डेजर्ट, फिर यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी पे बात करी थी, आई होप रिमेंबर दैट, ठीक है। रेड सी पे बात करी थी, फिर यहाँ कैस्पियन सी, दुनिया की आ, दुनिया की सबसे लार्ज बड़ी लेक, ठीक है, वर्ल्ड लार्जेस्ट लेक, अगर यहाँ पे बात करी जाए लार्जेस्ट लेक, दुनिया की सबसे बड़ी लेक, फिर यहाँ पर ब्लैक सी आ जाती है। और फिर यहाँ देखोगे तो यहाँ बैकाल लेक आ जाती है, जो कि सबसे डीपेस्ट लेक है। बैकाल लेक कैसी है सर? डीपेस्ट लेक है। ये बेसिक बेसिक चीज़ें हमको पता होना चाहिए। यहाँ पे सी ऑफ जापान है और यहीं पर ये जो फिलीपीन सी है, यहीं पर आपको मरियाना ट्रेंच मिलता है। ये है हमारा क्या भाई, यहाँ पर क्या है, ये हमारा हिमालय है। हिमालय की बात कर ली जाए तो इसकी हाइट काफ़ी बढ़ चुकी है आज के टाइम पर, ठीक है, eight eight four eight point six eight ये इसकी हाइट करंट टाइम में हो गई है। ये हम लोग सारी बात कर रहे थे। फिर हम लोगों ने अरेबियन सी देखा, फिर हम लोगों ने यहाँ पर बात कर रहे थे, ये दुनिया का सबसे बड़ा आर्कीपिलागो बताया था मैंने, बताया था सत्तर सत्रह हज़ार से ज़्यादा आइलैंड यहाँ पर हैं। I hope you remember that, ठीक है। ये सारे पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस किए थे लास्ट टाइम पे। फिर हम लोगों ने यहाँ पर अलग अलग कॉन्टिनेंट के बारे में बात करी थी, किस किस कॉन्टिनेंट में कैसे कैसी चीज़ें क्या चल रही थी, वो सब बातें करी थी। दैट आफ्टर हम लोग यहाँ पर लेके आए थे different different, I hope you remember that. पूरे एशिया में मैंने बात करी थी, मैंने कहा था यूराल सी, कैस्पियन सी और रेड सी। जो एशिया आपका, uh, अगर हम बात करें यूरोप से किससे अलग होता है, यूरोप से अलग होने के लिए यहाँ पर कौन कौन से जो है इंपॉर्टेंट एरियाज़ हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे यूराल सी से अलग होता है, कैस्पियन सी इसको अलग करता है, फिर यहाँ कैस्केड माउंटेन, ठीक है, यहीं पर आपको मिलेंगे यहाँ पर कैस्केड माउंटेन, ठीक है, इस जगह पे। तो यहाँ पर क्या होता है सर, कैस्केड माउंटेन जो अलग करता है। फिर आता है यहाँ पर रेड सी, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये रेड सी, ये कहीं ना कहीं एशिया को अलग कर रहा है। एशिया की सबसे बड़ी कंट्री के रूप में अगर देखा जाता है तो रशियन फेडरेशन को देखा जाता है। सेकंड लार्जेस्ट कंट्री के रूप में अगर देखा जाता है तो चाइना को देखा जाता है, और थर्ड लार्जेस्ट कंट्री के रूप में देखा जाता है तो इंडिया को देखा जाता है। पॉपुलेशन वाइज भी चाइना है, इंडिया है, इंडोनेशिया है, ये पॉपुलेशन वाइज सबसे आगे हैं। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है। तो ये सारी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे कि येलो सी यहाँ पर पड़ता है आपका, ठीक है, ईस्ट चाइना सी पड़ता है, यहाँ पे ये साउथ चाइना सी पड़ता है। यहाँ पे देखो ये चाइना ने क्या किया हुआ है, बहुत ज़्यादा अपने आसपास के जितने भी एक्सपेंशन की थ्योरी जो लेकर चलता है ये, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ, ठीक है। ये आ जाता है आपका पर्शियन गल्फ, ठीक है, इसको गल्फ कंट्रीज़ वाला एरिया कह देते हैं। तो ये मैंने आपको बताया था वेस्ट एशिया, ईस्ट, ठीक है, मिडिल ईस्ट, गल्फ कंट्रीज़ बोला जाता है। इधर वाले सारा इंडो पैसिफिक कहलाता है। ये सब हम लोग बात कर चुके थे। फिर हम लोगों ने पूरे तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जैसे एशिया के बारे में बात करी थी, आपको याद होगा प्रॉपर वे में, प्रॉपर वे में लिख लिख के भी मैंने बताया था, आपको याद होगा अगर, ठीक है। चलिए आइए फटाफट कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लोगों ने इतनी सारी बात करी थी।
ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे। आज हम लोग कुछ नया यहाँ पर पढ़ेंगे एशिया को लेकर ही, ठीक है। तो मैंने आपसे कहा था कि कमेंट बॉक्स में आपको रिप्लाई करना है, देखिए लेकिन किसी का रिप्लाई आया नहीं था। देखो इस तो थोड़ा दुख सा होता है क्योंकि आप लोग इनकरेज नहीं करते हो, ठीक है। एस सी ओ का फुल फॉर्म बताइए, मैंने कहा था सार्क का फुल फॉर्म बताइएगा, और साथ साथ में इसमें कितनी कंट्रीज़ हैं ये भी आपको बताना है। एशियाज हो गया, R, R C E P, ठीक है। अभी रिसेंटली इंडिया इससे बाहर हुआ है, इसको अपनाया नहीं है इंडिया ने, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग बात कर ले जरा थोड़ा सा, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एशिया जो है दुनिया के सबसे लार्ज, सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, सेवन कॉन्टिनेंट में साइज वाइज 48 कंट्रीज हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात जानने वाली ये बात है। और Asia cover the one third of earth surface, दुनिया के सरफेस का एक तिहाई। ये छोटे छोटे क्वेश्चन है, वन लाइनर क्वेश्चन हैं, ये आते ज़रूर हैं आपके क्वेश्चंस, आते हैं आपको क्वेश्चंस, ये ध्यान रख लीजिएगा, बहुत पूछे जाते हैं क्वेश्चंस। थर्टी परसेंट पूरे एशिया का वर्ल्ड का एरिया कवर अप करता है और सिक्सटी परसेंट वर्ल्ड की पॉपुलेशन कवर अप करता है। लार्जेस्ट कंट्री जैसे कि रशिया है, सेकंड टू पॉपुलेशन यहाँ पर है जैसे कि चाइना और यहाँ पर कौन सी सर, इंडिया। नेक्स्ट यहाँ पर बात करी जाए सबसे हाईएस्ट पॉइंट जो है वो कौन सा है सर, हिमालयन, हिमालय की समिट है, ठीक है, हिमालय की चोटी है, हिमालय का पार्ट है, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट। फटाफट यहाँ पे बताइएगा, ठीक है, eight eight four eight point eight six metre, अभी एट सिक्स यहाँ पर एक्सपीडिशन में बताया गया है। और दुनिया की दस सबसे ऊंची चोटियां भी यहीं पर मिलती हैं। पीक्स मतलब यहाँ पर चोटी हो गया, समिट मतलब भी यहाँ पर चोटी होता है। फिर यहाँ ग्रेट वॉल ऑफ चाइना ऐसी चीज़ है जो ओनली मैन के द्वारा बनाई गई है, जो कहीं ना कहीं हमें स्पेस से दिखाई देती है। उसके बाद यहाँ पर एशिया में यहाँ पर देखा जाए तो दो बड़ी सिविलाइजेशन का जन्म हुआ, जैसे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन और चाइनीज सिविलाइजेशन, जिसको हम लोग यहाँ पर हड़प्पन सिविलाइजेशन के नाम से भी जानते हैं, आपको पता होगा। फिर यहाँ पर अगर बात करी जाए इसको येलो सिविलाइजेशन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर बहुत सारे जैसे कि यहाँ पर रेंटिकुलर पाइथन हो गया, टाइगर हो गया, टाइगर का सबसे बड़ा हब है यहाँ पे, ठीक है, टाइगर तो भाई एशिया बंगाल टाइगर तो बहुत फेमस ही है। पांडा है, याक है। फिर यहाँ पर बात कर लिया जाए, ठीक है, इंडियन राइनोसोरस है। इंडियन राइनोसोरस के लिए यहाँ पर एक आपको पता होगा कि इंडिया में एक नेशनल पार्क है, तो फटाफट मुझे उस नेशनल पार्क का नाम बताइए कमेंट बॉक्स में। चलिए क्लियर हुआ यहाँ तक। तो ये सारी बातें कर रहे थे। दैट आफ्टर मैंने कहा था कि ये इंडिया है और इंडिया में जो यहाँ पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, यहाँ मैंने बताया था आपको सर, ये सॉरी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ठीक है, ट्रॉपिक्स ऑफ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, कर्क रेखा बोलते हैं इसको, ठीक है, ध्यान सुनना, कर्क रेखा बोलते हैं इसको। आई होप यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। और ये कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है, एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं हम लोग। राजस्थान हो गया, सॉरी गुजरात हो गया, राजस्थान, एमपी, सीजी, छत्तीसगढ़, यहाँ पे छत्तीसगढ़, ठीक है, जिसको हम लोग बोल रहे हैं, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। आई होप यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है, फटाफट बताइएगा। चलो वेरी गुड, वेरी वेल, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब यहाँ पर बात आ जाती है टू परसेंट एरिया कवर करता है इंडिया विश्व का, और बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ, ठीक है, टू सिक्सटी थ्री स्क्वायर किलोमीटर का एरिया इंडिया ने कवर किया हुआ है। अगर यहाँ पर पूछा जाए सर इंडिया कहाँ पर लाई करता है, तो आपको पता है सर नदर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, तो फटाफट जरा आइएगा, ठीक है, और आगे बात करते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन हैं आज हमारे पास में, बहुत सारी चीज़ें हैं। हम लोगों ने अफ्रीका भी बात की थी, कोई क्विक रिवीजन लेते चल रहा हूँ मैं यहाँ पे, जहाँ पे मैंने बताया था कि अफ्रीका को एशिया से अलग करता है स्वेज कैनाल, जो कि 1859 में बना था, और सॉरी बनना शुरू हुआ था, 69 तक बना था, और 7000 किलोमीटर की डिस्टेंस को इसने लेस कर दिया था, कम कर दिया था। 7000 किलोमीटर की डिस्टेंस को इसने कम कर दिया था, किसके बीच में? लंदन से, यहाँ पर लंदन से बॉम्बे के बीच में। अब बॉम्बे कहाँ पर पड़ता है? ऑब्वियसली बात है इंडिया और इंग्लैंड के बीच का। सबसे लेटेस्ट सिटी यहाँ पर साउथ सूडान आपको दिखाई देगी, यहाँ पर साउथ अफ्रीका दिखाई देगी, अल्जीरिया इस कॉन्टिनेंट की सबसे लार्जेस्ट सिटी अगर पूछा जाए, one of the largest city of the Asian continent is Algeria. I hope यहाँ तक क्लियर है। तो यहाँ पर क्या है कि इधर मेडिटेरेनियन सी से ये अलग हो रहा है, इधर से अगर आप देखोगे यूरोप से, और एशिया से बात करी जाए तो रेड सी और आपका यहाँ पर स्वेज कैनाल से अलग हो रहा है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। बनाया है इसको ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स नहीं था। फिर यहाँ पर जिब्राल्टर सी से अलग हो रहा है कौन? यहाँ पर अफ्रीका, ठीक है। आई होप यहाँ तक ये जिब्राल्टर स्ट्रेट है। फटाफट समझिएगा चीज़ों को, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो पोर्शन है इसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है। और मेरा क्वेश्चन ये है, मेरा क्वेश्चन ये है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कितनी कंट्रीज आती हैं, कितनी कंट्रीज आती हैं? आई होप यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। देखिए बहुत छोटे छोटे आइलैंड ग्रुप भी दिखाने का, सेशल दिख जाएगा, कॉमरोस दिख जाएगा, यहाँ पर मॉरिशस दिख जाएगा, ये सा, ये सारे कॉन्टिनेंट है। इसके इधर चले जाओगे, जस्ट थोड़ा सा ऊपर जाओगे, यहाँ पर माले दिख जाएगा, ठीक है। माले दैट मीन्स यहाँ पर मालदीव। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये भी इस कॉन्टिनेंट में सिर्फ और सिर्फ एकलौती एक कंट्री है जो कि जी ट्वेंटी का पार्ट है, जो कौन है आपका साउथ अफ्रीका है। अब यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे तो बहुत सारी चीज़ें जो आज हमको यहाँ पर बतानी थी बहुत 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 इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, जैसे कि आपको पता होगा, ठीक है, यहाँ पर ये जो एरिया है ये कहलाता है साउथ अटलांटिक ओशन, और यहीं पर केप ऑफ गुड होप्स था जहाँ पर रुक कर कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स भारत आया करते थे इस तरीके से, ठीक है, क्लियर हुआ। लेक विक्टोरिया की यहाँ पर जब बात करें, सबसे बड़ी लेक यहाँ पर यही है, और यहीं से एक रिवर निकलती है लेक विक्टोरिया से होती हुई, ठीक है, यहाँ से एक रिवर निकलती है जिसका नाम क्या है, ना, नाइल रिवर, जो कि विश्व की सबसे लंबी रिवर है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, नाइल रिवर विश्व की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, ठीक है, फटाफट बताइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दो इनलैंड, मतलब यहाँ पर कंट्री के अंदर ही दो अलग कंट्रीज, जैसे कि लेसोथो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है और स्वाजीलैंड, ठीक है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, फटाफट, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग दूसरी जगह बात करें यहाँ पर, ठीक है, तो ये सारी बातें हम लोगों ने करी थी, आपको याद होगा। मैंने कहा था 21% एरिया कवर करता है, 30% यहाँ पर क्या है सर, पॉपुलेशन है। और पुअर कॉन्टिनेंट या डार्क कॉन्टिनेंट कहा जाता है ड्यू टू रीज़न ऑफ, क्योंकि uh, जो यूरोप, जो जितने भी यूरोपियंस थे इनको लास्ट में इन्होंने खोजा। अब खोजा क्या, ऑब्वियस सी बात है, अब ऐसी थियरी भी बहुत सारी है कि यहीं सर, यहीं से मनुष्यों की उत्पत्ति हुई थी, उसके बाद ये सब फैले थे पूरे विश्व में, पूरे विश्व में यहीं से गए थे। फिर बाद में यहाँ पर कहा गया कि इसको जो है ओल्ड वर्ल्ड कह दिया गया। आई होप यहाँ तक क्लियर है। फिर यहाँ पर बात हो जाती है टेन परसेंट, ठीक है, पॉपुलेशन जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, टेन परसेंट पॉपुलेशन ही यहाँ पर क्या है सर, ठीक है, टेन परसेंट अभी तक यहाँ पे जो रिसोर्सेज हैं उनको ही एक्सप्लोर किया जा चुका है अभी तक। इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं स्टैनली लिविंग स्टोन ने इसकी खोज की थी, हॉर्न ऑफ अफ्रीका मैंने तो आपसे पूछ लिया। फिर उसके बाद मैंने किलिमंजारो की बात करी थी, फाइव एट नाइन फाइव इसकी सबसे हाईएस्ट पीक है, I hope you remember that. फिर मैंने आपसे कहा था कि तीनों की तीनों आपकी जो इंपॉर्टेंट ट्रॉपिक्स हैं, सॉरी इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स हैं, वो इसको कट कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर tropic of Cancer, tropic of Capricorn, tropic of यहाँ पे, यहाँ पर कैंसर, ये सब कट कर रहे हैं। और फिर मैंने आपसे क्वेश्चन ये भी किया होगा कि यहाँ पर रिवर भी इनको दो बार कट करके जाती है, जैसे कि ये रिवर चल रही है, ठीक है, तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन चल रही है। तो कौन कौन सी रिवर्स होती हैं यहाँ पे, मैंने आपसे पूछा भी होगा, ठीक है, कौन कौन सी रिवर्स होती हैं जो यहाँ पर इस तरीके से दो बार कट करती हैं। चलिए आगे बात करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे आगे बात करते हैं। दैट आफ्टर मैंने कहा था यहाँ पे सहारन डेजर्ट मिलता है जो कि विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट है, around eight four lakh square kilometre है, eight percent ten percent about Africa cover करता है। यहीं पर एक ट्राइब मिलती है आपको, बुद्धू ट्राइब्स, ठीक है। लॉन्गेस्ट रिवर मैंने बताया था Nile river six six nine zero kilometres की है। और इंडिया की जो रिवर है जिसको हम लोग गंगा की रिवर बोलते हैं, गंगा बोल देते हैं, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस पच्चीस किलोमीटर है। अब आप खुद सोचिएगा, गिफ्ट ऑफ नाइल बोला जाता है इसको, ठीक है, मतलब सॉरी नाइल को गिफ्ट ऑफ इजिप्ट बोला जाता है, दैट मीन्स मिस्र का उपहार बोला जाता है। विक्टोरिया लेक से ही रिलीज होती है। फिर मैंने कहा था यहाँ ऊपर की ओर आपको सहारा डेजर्ट मिलेगा, यहाँ पे थोड़ा आपको साहेल ग्रासलैंड मिलेगा और बीच में यहाँ पर सवाना लैंड मिलेगा। आई होप यहाँ तक क्लियर है। फिर यहाँ पर डेजर्ट में बात करी थी मैंने कालाहारी डेजर्ट और आपका नामीबिया डेजर्ट, मैंने कोल्ड डेजर्ट बताया था नामीबिया को, उसके बाद कालाहारी डेजर्ट को हॉट डेजर्ट बताया था। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने कवर अप करी थी। आई होप इतनी चीज़ें कवर अप हो गई थी हमारी। ये सुनो, चलिए चलिए आइएगा फटाफट। वेरी गुड, वेरी वेल, बहुत बढ़िया, ठीक है। सुएज कनाल के बारे में हम लोग बात कर दिया था, ठीक है। और ये जो है अप्रॉक्सीमेटली जो सुएज कैनाल है यहाँ से जो जा रही है इस जगह से, चाहे तो यहाँ पे देख लेते हैं, 184 किलोमीटर्स की है ये। ये जो है ना, ये कितने की है sir? One sorry one sixty four kilometres की है। कितने किलोमीटर्स की है? 164 किलोमीटर्स की है। आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ। चलिए, बहुत सुंदर, बहुत शानदार। अब यहाँ पर मैं कुछ और भी चीज़ें लेकर आया हूँ, जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, देखो वन लाइनर्स नहीं है, वन लाइनर्स बहुत पूछे जाते हैं, इसीलिए मैंने इसको वन लाइनर्स को रखा हुआ है। अगर यहाँ पे बात करी जाए ऑफिशियली जो है फिफ्टी फोर कंट्रीज हैं जिसको यूएन ने मान्यता प्राप्त दी हुई है, मान्यता दी हुई है यूनाइटेड नेशंस ने। उसके बाद यहाँ पर ऐसा है कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में यहाँ पर माना ऐसा जाता है 55 कंट्रीज हैं, मतलब एक दो ऐसी कंट्रीज भी हैं जिनको कहीं ना कहीं यूएन ने मान्यता नहीं दी है अभी। और लेटेस्ट मान्यता दी थी किसको? साउथ सूडान को, ये ध्यान रख लेना, साउथ सूडान को, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर है। दैट आफ्टर हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं सेवन कॉन्टिनेंट में विश्व का सबसे सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है। कॉन्टिनेंट टेरेंट काफ़ी समय तक इनहेबिटेबल है इसका, क्योंकि बहुत दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट ही है यहाँ पे, इसीलिए काफ़ी समय तक अननोन था। अब इसको तो यूरोपियंस ही कह सकते हैं कि अननोन था उनके लिए। बेसिकली यहाँ पर तो ऐसा कहा जाता है कि यहीं से सारी सारी जो मानव का विकास हुआ है, मानव का जन्म हुआ है, वो यहीं से हुआ है, ठीक है ना। तो इसको डार्क कॉन्टिनेंट उन्होंने कह दिया। सेकंड सॉरी विश्व की सबसे लंबी रिवर नाइल यहीं से बहकर गुजरती है, सहारा डेजर्ट यहीं पर है आपको, ठीक है। अब ये होम, दोनों का होम यही है। हॉटेस्ट प्लेस भी है लाइक इथोपिया, ठीक है। इक्वेटर पास करते हैं मिडिल से एकदम कॉन्टिनेंट को, इसीलिए यहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है। अब रिसर्च पर्पस पे यहाँ पर अगर बात करी जाए तो क्या है भाई, देखो as per the research evidence Africa is the place where the Homo sapiens originated. जो हम मैं बात कर रहा था अभी आपसे कि होमोसेपियंस अगर बोला जाए कहाँ से ओरिजिनेट हुए हैं, तो वो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से हुए हैं। आई होप समझ में आ रही है चीज़ें। तो अगर समझ में आ रही हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फटाफट कमेंट भी कर देना, ठीक है। तो आई होप समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा तो भाई ज़रा लाइक ठोको फटाफट। चलो नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो माइग्रेट होके पूरे विश्व में ये फैल गए। आई होप क्लियर है। More than fifty percent of the world gold. अब देखो समझो बात को, विश्व का 50% गोल्ड आपको यहीं पर मिलेगा। बट अब आप बोलोगे सबसे पुअर कॉन्टिनेंट क्यों बोला? इसलिए बोला क्योंकि यहाँ पे स्थिति एक्सप्लोर करने की, उनको निकालने की नहीं है, ठीक है। Richest continent of one of the world है ये, ठीक है। 66% चॉकलेट का उत्पादन कौन करता है? जो आप खाते हैं, कैडबरी, वही वाली बस, ठीक है। तो यहाँ पर ये करता है। अब इसे यहाँ पर जैसे चीता बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इंडिया का चीता तो अभी समाप्त हो चुका है, एशियन चीता, ठीक है, पोचिंग के कारण, हंटिंग के कारण। अफ्रीकन एलिफेंट, लायन, देखिए एशियाटिक लायन होता है, अफ्रीकन लायन होता है, दो अलग अलग लायन होता है। जेब्रा हो गया यहाँ पर, इजिप्ट, इजिप्शियन मोंगूज हो गया, जिराफ हो गया, एडेक्स हो गया। एडेक्स बेसिकली एक एंटीलोप की प्रजाति है, ठीक है, एंटीलोप। अब एंटीलोप क्या होता है, आप जब हिरन और बारहसिंघा को देखते हैं, वो उसकी पूरी की पूरी जो भी जितना दुनिया में पाया जाता है ना, उनको वहाँ पर एंटीलोप से प्रदर्शित किया जाता है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है। सभी लोग बताते चलिए, फटाफट आगे बात करते हैं आगे, ठीक है। चलिए बट आफ्टर हम लोगों ने यहाँ पर बात करेंगे किसके बारे में, विश्व के अलग अलग और भी एस्पेक्ट के बारे में। जैसे मैंने रिवर का नाम बताया था कॉन्गो आपको, ठीक है, और लिम्पोपो, ठीक है। चलिए माउंट किलिमंजारो, ठीक है। अब ये सारी बातें हम लोगों ने देख डाली, ठीक।
कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जो मेडिटेरेनियन सी को टच करती हैं। अब देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है पूरा मेडिटेरेनियन सी। तो मेडिटेरेनियन सी को कौन कौन सी कंट्री टच करती है? एक तो मोरक्को आपको टच करती है, अल्जीरिया आपको टच करती है यहाँ पे, फिर उसके बाद ट्यूनीशिया कंट्री है एक, फिर लाइबिया कंट्री है, और फिर यहाँ पर इजिप्ट है। तो ये चार कंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चार कंट्री बहुत इंपॉर्टेंट जो कि मेडिटेरेनियन सी को क्या करती हैं, यहाँ पर टच करती हैं। और उसी के साथ साथ में ये कंट्रीज़ जो भी मैंने डार्क करी हैं, ये पेट्रोलियम की बहुत बड़ी यहाँ पर क्या है, प्रोड्यूसर्स हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं सर किसकी प्रोड्यूसर्स हैं, ये पेट्रोलियम प्रोड्यूसर्स हैं, पेट्रोलियम प्रोड्यूस करती हैं। यहाँ पर क्लियर हो रहा है सभी को फटाफट, ठीक है। अगर मेजर क्रॉप की बात करते हो तो मेज यहाँ की एक मेजर क्रॉप है, मेज यहाँ की एक क्या है, मेजर क्रॉप है, ठीक है। मेज समझते हो, मक्का, ठीक है, मेजर क्रॉप है यहाँ की। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है फटाफट, ठीक है। Highest production of clove, clove का भी हाईएस्ट प्रोडक्शन करता है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, ठीक है, हाईएस्ट प्रोडक्शन करता है क्लोव का। और यहाँ पर अगर हम बात देख रहे हैं कुछ और इंपॉर्टेंट यहाँ पे देख ले रहे हैं, जैसे कि सबसे बिगेस्ट सिटी हम लोगों ने देख ली, सबसे पॉपुलस अगर बात करो, ठीक है, सबसे बिगेस्ट बिगेस्ट कंट्री कौन सी है, लार्जेस्ट यहाँ पर देखो, लार्जेस्ट कैसे एरिया वाइज मतलब क्षेत्रफल के आधार पर, और सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाइज अगर आप देखोगे तो नाइगर, ठीक है, नाइगर किधर है, ये रही, ठीक है, इसको भी रेड पेन से कर दे जरा हम लोग, हाँ नाइगर का, इसीलिए मैं मैप से बताता हूँ ताकि क्या हो आपको कोई डाउट ना हो, ठीक है। सबसे हाई हाईएस्ट पॉपुलेशन है यहाँ पे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, हाईएस्ट पॉपुलेशन किस कंट्री की है, आई होप ये भूलोगे नहीं आप लोग, ठीक है। ये पूरा पूरा ये हम लोग लेके चल रहे हैं, मैं इसीलिए कॉन्टिनेंट का ये चैप्टर लेके आया हूँ ताकि आपको एक पूरा कॉन्टिनेंट का सब्जेक्ट पूरी तरीके से समझ में आए। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, फटाफट बताइएगा। अब देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका जैसे हम लोग बात कर रहे थे, ठीक है, तो कौन कौन सी कंट्रीज अगर आप लोग बात करोगे, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आपकी इरिट्रिया, जिबूती, सोमालिया, ठीक है, ये कंट्रीज आ जाती हैं, इवन इथोपिया, ठीक है, इथोपिया का डायरेक्ट टच तो नहीं है हॉर्न ऑफ अफ्रीका से, लेकिन उसको भी काउंट करते हैं। आई होप क्लियर हुआ। इसीलिए इरिट्रिया और इथोपिया में यहाँ पर क्या चलता है सर, बहुत ज़्यादा विरोध चलता रहता है। क्यों? क्योंकि ये एक लैंडलॉक कंट्री बन जाती है अगर इरिट्रिया इसको क्या ना दे, पास ना दे। और डिपूटी में तो यहाँ चाइना क्या कर रहा है भाई, बहुत सारे एरिया इसके खरीद रहा है। क्यों खरीद रहा है? ताकि जो विश्व का सबसे बड़ा यहाँ से, विश्व का सबसे बड़ा ये एरिया जो अभी हम लोगों ने यहाँ बोला था ना भाई कि कैनाल जाता है, ठीक है, यहीं से विश्व का सबसे ज़्यादा तेल सप्लाई होता है, विश्व का सबसे ज़्यादा तेल सप्लाई होता है, एक यहाँ से और एक यहाँ से। तो कहीं ना कहीं आ, इंडिया भी यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, तो डायरेक्टली उसको सप्लाई मिले, तो इंडिया को हार्म करने के लिए यहाँ पर बहुत सारे पोर्ट खरीदे जा रहे हैं। समझ में आया? ठीक है, अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं जरा साउथ अफ्रीका की बात कर लेते हैं, ये यहाँ की एक बड़ी कंट्री है, इस कंट्री के बारे में बात कर लेते हैं। साउथ अफ्रीका के बारे में यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो तीन कैपिटल हैं, कोई मुझे बताना है यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट कैपिटल, कैपिटल ही तीन है, ठीक है। अगर मेन कैपिटल की यहाँ पर बात कर लो वो है जोहान्सबर्ग, आपने पहले पुराने समय में मैच देखे होंगे, ठीक है, जोहान्सबर्ग, ठीक है, जोहान्सबर्ग। हाईएस्ट सोर्स ऑफ किसका है भाई, गोल्ड का, गोल्ड के हाईएस्ट सोर्सेज हैं, रिसोर्स है यहाँ पे, गोल्ड के रिजर्व काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है, गोल्ड के हाईएस्ट रिजर्व हैं, ठीक है, इसको गोल्ड सिटी भी कहा जाता है इसीलिए। इसी में यहाँ पर एक जगह है जिसको बोलते हैं किम्बरले। ये देखो जोहान्सबर्ग आपको दिख रहा होगा, अगर आप जूम करके देखेंगे तो आपको दिख जाएगा, ठीक है, मैप आपको प्रोवाइड हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर यहीं पर अगर हम लोग बात करते हैं, ठीक है, किम्बरले, किम्बरले माइन है जिसको एक जगह का भी नाम है, ठीक है, सबसे ज़्यादा डायमंड मिलते हैं यहाँ पर आपको, ठीक है, इसीलिए इसको डायमंड सिटी भी कहा जाता है किम्बरले को। तो ये हम लोगों ने मेजर मेजर SSC लेवल पे और उसके ऊपर लेवल पे भी जो पूछा जाएगा उसमें यहाँ पर हम लोगों ने बात कर ली। यहाँ पर है रेड सी आपका, फिर से एक बार रिवाइज करा दे रहा हूँ, ठीक है, ये आपका रेड सी पड़ रहा है, इस तरफ अफ्रीका के इस तरफ ये इंडियन ओशन पड़ जाता है, इस तरफ आपका साउथ अटलांटिक ओशन पड़ जाता है, इस तरफ यहाँ पर भी नॉर्थ अटलांटिक ओशन पड़ जाता है, ऊपर यहाँ पर आपको मिल जाएगा क्या, मेडिटेरेनियन सी, ठीक है। अफ्रीका हम लोगों ने प्रॉपर वे में देख लिया, वन लाइनर्स भी देख डाले। अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे अमेरिका की, most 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 important American. जब हम लोग अमेरिकन कॉन्टिनेंट की यहाँ पर बात कर रहे हैं होते हैं, ध्यान सुनो ये कहाँ से चारों तरफ से घिरा हुआ है। यहाँ पे देखो आपको ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच में, पहली बात तो सबसे बड़ी North Africa, no sorry North American country में सबसे बड़ा देश कौन सा है सर? मेजर तो चार ही देश हैं यहाँ पे, सॉरी तीन ही देश हैं यहाँ पे मेजर, आपका कनाडा है, यूएसए है और मैक्सिको है। तो अगर नॉर्थ अमेरिका में सबसे एरिया वाइज नॉर्थ अमेरिका सबसे बड़ा अगर कहा जाए तो बिगेस्ट कंट्री है ये as per the area wise. I hope यहाँ तक क्लियर हो रहा है, आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। चलिए अब यहाँ पर अगर हम लोग बात कर लें विश्व की, एरिया वाइज थर्ड कॉन्टिनेंट है, विश्व का एरिया वाइज थर्ड कॉन्टिनेंट है, अगर यहाँ पे हम लिखना चाहें, ठीक है, थर्ड कॉन्टिनेंट एरिया वाइज, ठीक है, और यहाँ पे फोर्थ है बाय पॉपुलेशन, ठीक है, विश्व की सबसे फोर्थ पॉपुलेशन यहीं पे रहती है सबसे ज़्यादा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको बरमूडा दिखाई देगा, फिर आपको यहाँ पे बहामास दिखाई देगा, फिर यहाँ पर बहुत सारे कैरिबियन आइलैंड जैसे कि यहाँ पे डोमिनियन रिपब्लिक, पोर्टो रिको, ठीक है, फिर यहाँ पर होंडुरास, निकारागुआ, ठीक है, क्यूबा। क्यूबा विश्व का अगर यहाँ पर बोलूँ सबसे बड़ा इसको क्या कहा जाता है, चीनी का कटोरा, ठीक है, बाउल ऑफ शुगर कहा जाता है इसको, क्यूबा को क्या कहा जाता है सर, बाउल ऑफ शुगर। दुनिया की सबसे ज़्यादा शुगर यही क्या करता है, बनाता है, क्या बोलते हैं इसको सर, बाउल ऑफ शुगर कहा जाता है। ये बेसिक सा क्वेश्चन है, लेकिन पता नहीं कितनी बार पूछा जाता है। अब मुझे आप, आप मुझे ये बताइएगा कि इनके बीच का बॉर्डर क्या है। कनाडा और यूएसए का बीच का बॉर्डर जो होता है, ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। इसको कौन किस नाम से, किस लाइन से डिनोट करते हैं। अब देखो लाइन इतना सारा मैंने बता दिया। डोनाल्ड ट्रंप भाई साहब तो यहाँ पर क्या चले गए, वॉल बना के यानी कि कोशिश पूरी करके गए, ठीक है, ताकि यहाँ पर इमिग्रेंट्स ना आ पाए, ठीक है। चलो अब नए प्रेसिडेंट कौन है, अब यहाँ पर ये भी बता देना, नए प्रेसिडेंट कौन से अभी रिसेंटली इलेक्ट हुए हैं, नई वाइस प्रेसिडेंट कौन है, अभी रिसेंटली इलेक्ट हुए हैं, और कितने नंबर के हैं, किस नंबर के हैं, फटाफट कमेंट करना किस नंबर के हैं, ये भी बता देना मुझे चलो फटाफट, ठीक है। चलिए क्लियर हुआ है यहाँ तक, आई होप इतना क्लियर हो रहा है। अगर यहाँ पर देख रहे हो तो यहाँ पर दिखेगा आपको एल सल्वाडोर, ठीक है, ग्वाटेमाला, फिर यहाँ पर दिखाई देगा कोस्टोरिको, फिर यहाँ पर दिखाई देगा आपको पनामा। पनामा बेसिकली उस जगह का यहाँ पर है जहाँ से ये जुड़ा हुआ है। कौन जुड़ा हुआ है? नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। तो इसको बोल देते हैं यहाँ पर स्ट्रे, सॉरी यहाँ पर बोल देते हैं हम लोग इसको एस्थमस। क्या बोलते हैं sir? Isthmus, Panama isthmus. I hope यहाँ तक क्लियर हो रहा है सभी को। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, एक एक पॉइंट पे बात करेंगे, एक एक पॉइंट को कवर अप करते चलेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका की जब हम लोग बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंटली, ठीक है, बहुत सारे यहाँ पे स्टेट आपको, बहुत सारी स्टेट दिखाई देगी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है, बहुत सारी स्टेट, जैसे कि एक स्टेट की यहाँ पर हम लोग बात करें इसके चारों तरफ हडसन, ठीक है, तो आप लोग को मैप में इसको खोजना है क्योंकि ये हडसन स्ट्रेट है, ठीक है, जो कि बफिन आइलैंड के बीच में मिलती है। चलो इतना बता दे रहा हूँ आपको। फिर यहाँ पर डेविस, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, डेविस स्ट्रेट, ठीक है। फिर यहाँ पर आ जाती है सर एक बैरिंग स्ट्रेट, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्ट्रेट्स क्योंकि पूछी भी जाती हैं। आई होप क्लियर है, जल्दी से बताइए, ठीक है। ये तीन स्टेट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो नॉर्थ अमेरिका की बात करी जाए, इसके पास में फाइव टाइम जोन्स हैं, पांच टाइम जोन्स हैं। अगर मैं पूछूं ये तो फाइव टाइम जोन्स इसके पास में है, ये भी मैं पहले बता चुका हूँ, पहले मेरे पुराने लेक्चर देखोगे। सबसे लार्जेस्ट टाइम इसको, मतलब मैक्सिमम टाइम इसको यहाँ पर टाइम जोन्स किसकी बात है, मैक्सिमम टाइम जोन्स अगर यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, टाइम जोन्स किसके पास में है, जल्दी से बताइएगा। The continent, every type of climate यहाँ पे मिलेगा आपको। बट आफ्टर यहाँ पर बात करी जाए, नॉर्थ अमेरिका को यहाँ पर खोजा किसने, सबसे पहले यहाँ पर अगर हम लोग बात कर लें, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका को डिस्कवरी जो की थी, डिस्कवर्ड बाय, यहाँ पर बात आता है किसकी, कोलंबस, ठीक है, किसकी बात आती है सर, कोलंबस। फोर्टीन नाइन्टी टू में इसको खोजा था और खोजने चले गए थे ये किसको, इंडिया को खोज रहे थे। यहाँ पर जब पहुंचे तो यहाँ के जो नेटिव पर्सन थे उनको देखा, तो उसके बाद इसका नाम रख दिया यहाँ पर लोगों का रेड इंडियंस। क्या नाम रख दिया यहाँ पे, रेड इंडियंस। आई होप यहाँ तक क्लियर, क्योंकि वो मसालों की खोज में आए थे। फिर यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ पर नेम की बात कर लें, ठीक है, नेम किसके नाम पे मिला है, तो नेम मिला है यहाँ पर अमेरिको ठीक है, विस्पोसी, ठीक है, विस्पोसी। आई होप यहाँ तक क्लियर है। सेवन कॉन्टिनेंट है यहाँ पर, उसमें पॉपुलेशन वाइज यहाँ पर जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी हद तक हाईएस्ट है पर किलोमीटर में, 22.9, ठीक है, डेंसिटी अगर पॉपुलेशन की। फ्रेश वाटर लेक यहाँ पर कौन सी है सर दुनिया की? फ्रेश वाटर लेक कौन सी है सर? जब हम बात करते हैं तो सुपीरियर लेक है, लोकेटेड इस कॉन्टिनेंट में मिल जाएगी। इसकी लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है सर? मिसिसिपी, जो कि यूएसए में आपको मिलेगी, ठीक है, कहाँ मिलेगी सर? यूएसए में मिलेगी, नॉर्थ अमेरिका में मिलेगी। दैट आफ्टर अब यहाँ पे और कंपैरिजन किया जाए सभी कॉन्टिनेंट से तो पर कैपिटा इनकम यहाँ की कितनी कैसी है सर? हाईएस्ट है। क्यों हाईएस्ट है? क्योंकि यूएसए एक डेवलप्ड कंट्री है, कनाडा एक डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है, कनाडा ये दोनों क्या है सर? डेवलप्ड कंट्री है, डेवलप्ड कंट्री है, ये ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। एवरेज फूड इंटेक भी काफ़ी अच्छा है इनका, लार्जेस्ट इकोनॉमी है यूएसए यहाँ पे, तो आप खुद ही समझ सकते हैं, ठीक है, इंडियन इकोनॉमी से कई गुना ज़्यादा बड़ी, ठीक है। अगर इसकी इकोनॉमी के साइज़ की हम लोग बात करें और इंडियन इकोनॉमी को कंपेयर करें, इसकी इकोनॉमी अबाउट 221, ठीक है, ट्रिलियन इकोनॉमी है अबाउट, ठीक है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कितनी सर? 21 ट्रिलियन इकोनॉमी। जब हम चाइना की बात करते हैं, कंपैरेटिवली बात कर रहा हूँ अगर मैं, तो वो 14 ट्रिलियन इकोनॉमी है, ठीक है। और ये डेटा कब का है? ये डेटा है आपका कोविड नाइन्टीन से पहले का, प्री कोविड का ये डेटा है, अभी का डेटा नहीं है। ये डेटा जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये कैसा डेटा है ध्यान से लिख लेना कहीं भी, ठीक है। ये आपका प्री कोविड डेटा है, प्री कोविड डेटा है, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। दैट आफ्टर अगर इंडिया की यहाँ पर बात कर लें तो इंडिया की economy it almost to two point eight almost, ठीक है, two point seven nine something है, टू पॉइंट एट ट्रिलियन। अब ट्रिलियन यहाँ पर क्या है सर? डॉलर है, इंडियन रुपीज़ नहीं है, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। इन यहाँ पे क्या है सर? डॉलर्स में है, यूएस डॉलर में कंपेयर कर रहा हूँ मैं। भाई कंपेयर करने के लिए चीज़ें इकलौती चाहिए ना, एक जैसी चाहिए ना। समझ में आ रहा है मेरी बातें? आपको समझ में आ रही होंगी आई होप, ठीक है। समझ में आना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये देखो आप, देखिए दुनिया कहाँ पर, अगर हम अपनी कंपेयर करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली हमसे तो यहाँ पर दस गुना ज़्यादा है अप्रॉक्सीमेटली, अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, ठीक है, दस गुना ज़्यादा ही है। चाइना की हमसे सात गुना ज़्यादा है, तो आप खुद समझ सकते हैं, ठीक है। फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की बात करी थी प्रधानमंत्री मोदी जी ने, ठीक है, लेकिन कोविड के बाद में आसार बहुत कम है, जो कि हम दो हज़ार चौबीस तक जिसको टैकल करना था, अब वो लगता है कहीं भी करीबन करीबन एक दो साल और आगे खिसक जाएगा फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी के। अब यहाँ पर हम लोग बात करें, अगर जूम करके यहाँ पर देखना चाहें, ठीक है, जूम करके यहाँ पर देखना चाहें तो बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाई देगी। जैसे यहाँ पर आपको दिखाई देगा हडसन बे, ठीक है, ये आपको दिखाई दे रहा है सर हडसन बे, दिख रहा है ना आपको, ठीक है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। दुनिया की सबसे बड़ी अगर खाड़ी की बात करी जाए, सबसे बड़ी खाड़ी की बात करी जाए, बिगेस्ट बिगेस्ट बे की बात करी जाए तो हडसन बे ही है, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। और यहाँ है मैक्सिकन गल्फ। अब ये मैक्सिकन गल्फ चीज़ क्या है, ध्यान सुनो। ऐसा कहा जाता है कि जो डायनासोर्स हैं, जो उन पे उल्कापिंड गिरा था यहाँ पर, जो मीटियोर्स गिरे थे, ठीक है, या मीटियोरॉइड्स गिरे थे, ठीक है, ठीक है, मीटियोरॉइड्स गिरे था, वो यहीं पर गिरा था, ऐसा साइंटिस्ट का मानना है। अब यहाँ पर आपको मैंने एक बार, आपको याद होगा मैंने कहा था ये है नोवा स्कॉटिया, विश्व की सबसे ऊंची ऊंची लहरें यहीं पर आती हैं, ठीक है, जो कि कनाडा में है। यह है नोवा स्कॉटिया, ठीक है। यही है कि आप देखो कितना देखो, जितना देखोगे मैप उतना आएगा। अब देखो यहाँ पे बफिन बे दिख गया, डेविस स्ट्रेट दिख गया, लैब्राडोर सी दिख गया आपको, दिखा कि नहीं दिखा? ये बफिन आइलैंड आपको दिख रहा होगा, और बफिन, बफिन आइलैंड और यहाँ पे ग्रीनलैंड के बीच में बफिन बे है, ठीक है, क्लियर है। ये क्वींस एलिजाबेथ आइलैंड है ये सारे के सारे, ठीक है। यहाँ पर ये विक्टोरिया आइलैंड है और यहाँ पर ये क्या है, ठीक है, बैक्स आइलैंड है। यहाँ पर आपको क्या दिखाएगा, ठीक है, बेरोफोर्ट सी दिखाई दे रहा होगा आपको, और यहाँ पे गल्फ ऑफ अलास्का दिखाई देगा, ये पूरा गल्फ ऑफ अलास्का है, ठीक है। यहाँ एल्यूशियन आइलैंड्स है, ये सारे के सारे आइलैंड्स क्या कहलाते हैं, एल्यूशियन आइलैंड्स कहलाते हैं। और यहाँ पर बहुत सारे इस तरीके से यहाँ पे भी आइलैंड मिलेंगे, जिसको यहाँ पर क्या कह देते हैं सर, हवाईयन आइलैंड, अमेरिका के अंडर आता है। और ये कैलिफोर्निया आपको दिखाई दे रहा होगा इस जगह पे, ठीक है, कैलिफोर्निया। आई होप यहाँ तक क्लियर है, फटाफट बताइएगा, ठीक है। बहुत सारे कंट्रीज़ हैं यहाँ पर, बहुत छोटी छोटी कंट्रीज़ हैं, इन सभी को यहाँ पर मिला के, दो चार को यहाँ पर मिला के क्या बोल दिया जाता है, वेस्ट इंडीज़ बोल दिया जाता है। वेस्ट इंडीज़ कंट्रीज है ना भाई, बस वही, ठीक है। नेक्स्ट अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या देखते हैं, देखिए वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किस चीज़ का, मेज का, वीट का, सोयाबीन का, ठीक है। बाउल ऑफ राइस कहा जाता है किसको सर, क्यूबा को। अभी मैंने आपको बताया, जस्ट थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया। वर्ल्ड स्मॉलेस्ट आउल और एल्फ यहाँ पर मिलते हैं। एल्फ बेसिकली क्या है, एक प्रकार की और आउल को यहाँ पर कह दिया जाता है। यहाँ पर इल्क जो है ये और मूज, ये दोनों क्या है, वही एंटीलोप की प्रजातियां हैं। अब एंटीलोप क्या होता है, जैसा मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि जो बारहसिंगा और हिरन की प्रजातियां होती हैं उनको अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम से दर्शाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करी जाए हमिंग बर्ड दिखेगी। हमिंग बर्ड क्या है सर, विश्व की स्मॉलेस्ट बर्ड है, विश्व की सर स्मॉलेस्ट बर्ड है, ठीक है। और ऐसी इकलौती बर्ड है जो आगे भी मूव कर सकती है और पीछे भी मूव कर सकती है विदाउट चेंज, मतलब ऐसे भी जा सकती है और ऐसे भी आ सकती है, ध्यान रख लेना, ठीक है। बाल्ड ईगल है जो यहाँ पर एक तरीके से जैसे हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर है, यहाँ पर भी उसका ईगल ही क्या है, राष्ट्रीय पक्षी है। ब्राउन बियर, बफेलो फ्रॉग, ठीक है, बफेलो फ्रॉग बड़े बड़े फ्रॉग्स होते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये मेजर इंपॉर्टेंट आपको चीज़ दिखाई देगी। अब आपसे अगर कभी पूछ लिया जाए सर बरमूडा ट्रायंगल के बारे में, तो ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है।
ध्यान सुनिएगा, ठीक है। जो यहाँ पर ये आइलैंड्स है ना, इन्हीं को कैरिबियन आइलैंड्स बोल देते हैं, ठीक है। बरमूडा ट्रायंगल बेसिकली क्या है, यहाँ पर अगर ये बाउल ऑफ शुगर हटा दे, ये क्या है सर, ये फ्लोरिडा है। क्या है सर, फ्लोरिडा है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, यहीं पर आपको मिलेगा प्यूर्टो रिको, ये दिख रहा है प्यूर्टो रिको, छोटा सा दिख रहा है ना यहाँ पे, ये प्यूर्टो रिको दिख रहा होगा आपको छोटा सा यहाँ पे इस जगह पे, ठीक है। और फिर यहाँ पर क्या है, ये बरमूडा, बरमूडा एक आपके यहाँ पे आइलैंड मिलेगा। इसी के बीच ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड काफ़ी ज़्यादा है और इसी मैग्नेटिक फील्ड में आकर बहुत सारे प्लेन्स जो है ना वो यहाँ पर गिर जाते हैं, गायब हो जाते हैं, उसके बाद मिलते नहीं हैं, बहुत सारी शिप्स गायब हो जाती हैं। तो इसी को यहाँ बरमूडा ट्रायंगल कहते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए बरमूडा ट्रायंगल किस तीन टेरिटरीज के बीच में बनता है, तो आपका आंसर होगा सर बरमूडा, फ्लोरिडा ऑफ यहाँ पर अमेरिका यूएसए और आपका प्यूर्टो रिको। चलो क्लियर हो गया। यहाँ पर हाईएस्ट मैग्नेटिक फील्ड कहा जाता है इसमें, ठीक है। हाई मैग्नेटिक फील्ड आपको दिखाई देगी, हाई। देखो कितने सारे क्वेश्चन हम लोगों ने कवर किए मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। सोचो आप खुद सोचो कितने सारे क्वेश्चन हम लोगों ने आज कवर अप किए हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर हम लोग बात कर लें, बहुत सारे माउंटेन भी आपको दिखाई देगा। अगर यहाँ पर देखें तो इस जगह में इस तरीके से बहुत सारा एक लंबी चेन चल रही है जिसको हम लोग बोलते हैं सर रॉकीज माउंटेन, ठीक है, रॉकीज माउंटेन। और इसी रॉकीज माउंटेन की अगर हम लोग लेंथ की बात कर लें तो ये अप्रॉक्सीमेटली four eight double zero kilometre की लेंथ का है। इसकी हाईएस्ट पीक जो है, इसकी हाईएस्ट पीक जो है, अगर हम यहाँ पे लिख दें, ठीक है, इसकी हाईएस्ट पीक जो है वो है माउंट एल्ब्रुस, ठीक है, सॉरी माउंट एल्ब्रुस नहीं है, माउंट एल्बर्ट है, एल्ब्रुस अलग है, ठीक है, माउंट एल्बर्ट, ठीक है। आई होप यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। तो अगर समझ में आ रहा है फटाफट वीडियो को क्या करो भाई, शेयर कर दो, लाइक कर दो और कमेंट कर दो और साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब देखो यहाँ पर आपको तीन लेक, ग्रेट लेक्स दिखाई दे रही होंगी, वो ग्रेट लेक्स भी बताऊंगा आपको मैं अभी बस थोड़ी देर में, ठीक है। और ये कैसा माउंटेन है सर, फोल्ड माउंटेन है। कैसा माउंटेन है सर ये? ये फोल्ड माउंटेन है। अभी तक मुझे किसी ने ये नहीं बताया कि इसके बीच की ये जो लाइंस चल रही है अमेरिका और आपका यूएसए एंड कनाडा के बीच में, इसको किसी ने नहीं बताया मुझे अभी तक। देखो यही होता है यार, बताते नहीं है तो गुस्सा उस्सा चढ़ता आता है, नहीं ऐसे ऐसे गुस्सा नहीं चढ़ता है। चलो आ जाओ यहाँ पे बात कर लेते हैं। अलास्का ये जो है ये पहले रशिया का पार्ट था, it was the part of Russia, ठीक है, वॉज पार्ट ऑफ, यहाँ पे लिख दो वॉज पार्ट ऑफ रशिया, ठीक है, बट बाद में इसको अमेरिका ने इसको खरीद लिया। अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं, रशिया का पार्ट हुआ करता था पहले। यहाँ पर पर्मा फ्रॉस्ट आपको बहुत मिलती है। पर्मा फ्रॉस्ट क्या होता है कि जो रॉक होती है, उसके ऊपर पूरी बर्फ़ जमी होती है और जस्ट उसके ऊपर क्या होती है, आपको सॉइल भी मिल जाती है। यहाँ पर कुछ ट्राइब्स हैं, जैसे कि कुछ ट्राइब्स आपको मिलती हैं। एक नाम सुना होगा आप लोगों ने, एस्कीमो, सुना है नाम? हम्म, जल्दी से बता दो यहाँ पे, एस्कीमो नाम सुना होगा आप लोगों ने। एस्कीमो एक इग्लू बना कर रहते हैं, एक जो इसका किसका बर्फ का घर बना के रहते हैं ना, ठीक है। हाँ, ध्यान सुन लेना, आई होप यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। और अगर हम लोग ये तो अमेरिका वाली पोर्शन की थोड़ी बहुत बात की है, अब अमेरिका में ही यहाँ पर ये जो है ग्रेट लेक्स पाई जाती हैं। यहाँ पर आप देखोगे बेसिकली ये दोनों के बीच में मिलती है, यहाँ से ही इसके बीच में यहाँ पर क्या जा रही है सर, ये बाउंड्री भी जा रही है, ठीक है, ये पूरी बाउंड्री भी यहाँ पर जा रही है, आपको पता होगा। अब देखो इकलौती ऐसी लेक जो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका में है वो है कौन सी सर? अगर यहाँ पर आप लोग बात कर लें, वो सिर्फ इकलौती जो यूएसए में है वो कौन सी लेक है, जल्दी से बता दिए, शिकागो में आती है, मिशिगन, ठीक है, मिशिगन इकलौती ऐसी लेक है। और इसको याद करने का तरीका क्या है, ग्रेट लेक्स को याद करने का तरीका फटाफट आइए जरा मैं बता देता हूँ। यहाँ पे ग्रेट लेक्स को याद करने का तरीका क्या है, जो मेरा तरीका है, ठीक है, मैं अपने तरीके से चलता हूँ, एस एच एम, ठीक है, ऑसिलेशन और इलास्टिसिटी। अब देखो कैसे याद किया मैंने, या इसको होम्स तैयार, तैयार कर सकते हो, चाहे तो होम्स के रूप में तैयार कर सकते हो, ठीक है, चाहे तो इसको होम्स के रूप में तैयार कर सकते हो, ठीक है। एक तरीका ये भी है, जो मैं तरीका अपनाता हूँ वो अलग थोड़ा पड़ जाता है। एस एच एम में देख लेता हूँ, ये एस एच एम इसलिए क्योंकि ये सीक्वेंस में मिल जाती है आपको बस, ठीक है। होम्स की यहाँ पर बात कर ली जाए तो एच फॉर यहाँ पर क्या है सर, हुनरूस, ठीक है, हुरुन, और ओ फॉर यहाँ पर हो जाती है ओंटारियो, ओ फॉर मिशिगन अभी मैंने यहाँ पर लिख के बताया आपको, ठीक है। ईरिस क्लियर हो रहा है यहाँ तक, ईरिस, और एस फॉर सुपीरियर, क्लियर। ये पांच लेक हैं, इनमें से इकलौती लेक जो है पूरी तरीके से जो कहाँ पर है, ठीक है, फाइव लेक बोल देते हैं इसको, फाइव ग्रेट लेक बोल देते हैं। आई होप यहाँ तक क्लियर है। किस शहर के पास में है, शिकागो, शिकागो शहर के पास में। शिकागो के बारे में बात करेंगे अभी हम लोग। आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ, फटाफट बताइए, ठीक है। चलो क्लियर है यहाँ तक, ये हम लोग देख लिए सारी बातें, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हम लोग देखते चलेंगे, आप टेंशन ना लें उसके, ठीक है, उसकी टेंशन ना लें। चलो थोड़ा बहुत बात कर लेते हैं शहरों को लेकर। जैसे कि अगर हम लोग शिकागो की बात करते हैं, ठीक है, शिकागो की बात करते हैं तो शिकागो कैसा है, फेमस है मीट इंडस्ट्रीज़ के लिए। अपनी जो मीट इंडस्ट्रीज़ होती हैं उसके लिए सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी मीट मार्केट अगर दुनिया में कहा जाए तो वो शिकागो में ही है, ठीक है। शिकागो का अपना यहाँ पर बिगेस्ट रेलवे स्टेशन भी है, ठीक है, शिकागो में यहाँ पर बात करी जाए। यूएसए की कैपिटल की जब हम लोग बात कर लेते हैं, यूएसए की जो कैपिटल है उसका नाम क्या है सर, वॉशिंगटन डीसी, वॉशिंगटन डीसी, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया इसको बोला जाता है, ठीक है। और यहाँ पर दो चीज़ों के हेडक्वार्टर आपको मिलेंगे, एक तो मिलेगा सर आईएमएफ का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको, एक तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर मिलेगा, समझ में आया, ठीक है। और अगर रिवर की बात कर लो, किस रिवर के किनारे बसा हुआ है, ठीक है, अगर रिवर की बात करते हो यहाँ पर तो यहाँ पे पोटोमैक, ठीक है, पोटोमैक रिवर ए, ए होगा यहाँ पे, ठीक है, पोटोमैक रिवर, आई होप यहाँ तक क्लियर है। फिर यहाँ पर बात आ जाती है किसकी, अ, अगर एक शहर की बात कर लो, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे पूरी यहाँ पर एक, अ, स्टेट ही है, ठीक है, न्यूयॉर्क, ठीक है, क्लियर हुआ। तो ये किसके किनारे बसा हुआ है, ये हडसन रिवर के किनारे बसा हुआ है, हडसन रिवर के किनारे बसा हुआ है। रिवर कौन सी है सर, हडसन रिवर है, ठीक है। और दुनिया की सबसे ऊंची इमारतों की अगर बात करी जाए, स्काई स्क्रैपर्स, ठीक है, विश्व, विश्व की सबसे ऊंची ऊंची इमारतों की बात करी जाए, स्काई स्क्रैपर्स यहीं पर मिलेंगे आपको। कहने का मतलब गगनचुंबी इमारतें, ठीक है, लिख लो चाहे तो आप लोग, ठीक है, ठीक है, गगनचुंबी समझ ही जाओगे। अब विश्व का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन भी आपको यहीं पे मिलता है, बिगेस्ट रेलवे स्टेशन, ठीक है, बिगेस्ट है यहाँ पे, जिसका नाम है ग्रेट टर्मिनल, अ, रेलवे स्टेशन, ठीक है, great terminal railway station. I hope यहाँ तक क्लियर है। देखो कितनी सारी चीज़ें हम लोगों ने कवर कर ली, ठीक है। अगर यूएसए के बारे में यहाँ पर आप बात करो तो, अ, एक्टिव वॉल्केनो अगर कहाँ पर है, अगर आपसे पूछ लिया जाए तो एक्टिव वॉल्केनो आपको कहाँ पर दिखाई देगा, वो दिखाई देगा आपको हवाईयन आइलैंड पे, ठीक है, हवाई आइलैंड्स पे। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, जहाँ पर हुनुलुलु, हुनुलुलु, ठीक है, ये आपको सक्रिय वॉल्केनोज मिल जाएंगे, एक्टिव वॉल्केनो अगर यहाँ पे बात करी जाए। आई होप चीज़ें समझ में आ रही होंगी सभी को, ठीक है, आई होप क्लियर है। इवन बहुत सारे हैं, किलाचू है, मोनालुआ है, ठीक है, लिख लो चाहे तो, ठीक है, किलायू, ठीक है, और मोनालुआ, ठीक है। तो ये सारी बातें हम लोग कर लिए भाई, ठीक। अगर, अ, सबसे ज़्यादा टेम्परेचर की बात करो, डेथ वैली एक जगह है, ठीक है, डेथ वैली, फटाफट यहाँ पे आइएगा। आई होप इतना क्लियर है। देखो कितना, अ, कंटेंट पे हम लोग बात कर रहे हैं, ड्राइएस्ट एरिया है, ठीक है, ठीक है, और अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर 54 डिग्री प्लस टेम्परेचर चल चुका है, मतलब इतना ज़्यादा टेम्परेचर हॉट, हॉटेस्ट, ठीक है। एक सिटी है, आपका नाम सुना होगा सर, लॉस एंजलिस, नाम सुना है कभी, ठीक है, लॉस एंजलिस, ठीक है, फेमस है किसके लिए सर, हॉलीवुड के लिए, नाम सुना भी होगा आप लोगों ने, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, चलो क्लियर हुआ यहाँ तक, ठीक। दैट आफ्टर देखो बहुत सारे एरियाज हैं, अगर आप बात करो यहाँ पे बात करना चाहो तो बहुत सारे एरियाज हैं। फॉर एग्जांपल एक है कैलिफोर्निया, ठीक है, कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया के बारे में यहाँ पर ऐसा कहा जाए, इसको सिलिकॉन वैली कहा जाता है, ठीक है। यहाँ सॉरी सिलिकॉन वैली यहीं पर है, सिलिकॉन वैली यहीं पर है। विश्व की सबसे बड़ी जितनी भी टेक जायंट है, जितनी भी टेक जायंट कंपनी है, टेक्निकल जायंट कंपनी है, लाइक आप बात कर लीजिए फेसबुक की, आप बात कर लीजिए, ठीक है, टेलीग्राम की आप बात कर लीजिए, चाहे तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल ट्विटर की, उन सभी के हेडक्वार्टर आपको यहीं पर मिलेंगे। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, ठीक है। फिर तीसरी इंपॉर्टेंट एक सिटी, एक कंट्री है इसी के अंदर, जिसको हम लोग बोलते हैं सर मैक्सिको, ठीक है, जिसकी कैपिटल क्या है सर, मैक्सिको सिटी इसकी कैपिटल है, ठीक है, मैक्सिको सिटी, मैक्सिको सिटी इसकी कैपिटल हो जाती है। दैट आफ्टर हम लोग यहाँ पर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा सिल्वर का प्रोडक्शन अगर कोई करता है, सिल्वर, सिल्वर प्रोडक्शन में सबसे आगे है ये, ठीक है, सिल्वर प्रोडक्शन हाईएस्ट है इसका, अगर हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं हाईएस्ट सिल्वर प्रोडक्शन है। दैट आफ्टर ग्रीनलैंड जैसे आइलैंड है, विश्व का सबसे बड़ा आइलैंड है, बट जो डेनमार्क के अंडर आ जाता है, ठीक है। अगर हम लोग इसकी बात कर रहे हैं, अगर हम लोग इसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे देखेंगे आप ज़रा थोड़ा सा और आउटसाइड जाते हैं यहाँ पे, अच्छा भाई हाँ, ये किसके अंडर आ जाता है सर, दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड है, ठीक है, largest island in the world, ठीक है, बट किसके अंडर आ जाता है सर, डेनमार्क के अंडर आ जाता है, आ जाता है ये। आई होप यहाँ तक क्लियर है। कैरेबियन आइलैंड है, ये पूरे पूरे कैरेबियन सी में ही आपको मिलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक शब्द आता है, एक शब्द आ जाता है, आपने पढ़ा होगा, <clears throat> ठीक है, आपने पढ़ा होगा फॉर एग्जाम्पल लैटिन अमेरिका, ठीक है, एक शब्द आपने पढ़ा होगा सर लैटिन अमेरिका, ठीक है। फटाफट यहाँ पे जाइए, ठीक है, फटाफट आप सभी लोग कमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। देखिए कितना मैं सारी चीज़ें आपको बता दूंगा, आप टेंशन ना लो, ठीक है। जो भी एग्जाम में जीएस से रिलेटेड होगी धीरे धीरे टॉपिक में कवर अप करते चलेंगे। तो लैटिन अमेरिका किसको कहा जाता है, लैटिन अमेरिका यहाँ पर किसको कहा जाता है, साउथ अमेरिका की कुछ कंट्रीज, साउथ अमेरिकन कंट्रीज। फिर यहाँ पर आ जाता है सर क्या, मैक्सिको, जिनकी लैंग्वेज लैटिन या जहाँ पर स्पेनिश इन्फ्लुएंस है, स्पेन का इन्फ्लुएंस है, ठीक है। और यहाँ पर Caribbean, Caribbean island. South of South America में कौन कौन सी कंट्रीज हैं जो कि लैटिन अमेरिका बना रही हैं, वो काफ़ी हद तक अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हो गया अर्जेंटीना हो गया, ठीक है, पेरू हो गया, ब्राज़ील हो गया, तो ये सारी आपकी बनाती हैं। तो आई होप पनामा हो गया जैसे कि, ठीक है, पोर्ट, यहाँ पर पोर्टो रिको, ग्वाटेमाला, ये सब पढ़ा था हम लोगों ने। सो आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। सो नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग बात करेंगे किसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग बात कर रहे होंगे दूसरे अपने अलग कॉन्टिनेंट के बारे में। अभी देखो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा। आज हम लोग अगर रिवाइज करें तो हम लोगों ने एक बार रिवीजन किया अपने ओल्ड कॉन्सेप्ट का, ठीक है, अपने सारे ओल्ड कॉन्सेप्ट के रिवीजन किए। जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, ठीक है, एक बार रिवीजन कर लेना चाहिए। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की बात करी हमने आपसे। फिर हम लोगों ने यहाँ पर हमने आपसे बात करी वर्ल्ड मैप को लेकर कि वर्ल्ड मैप में चीज़ें कैसी चल रही हैं, ठीक है, कॉन्टिनेंट्स कैसे हैं, ठीक है, वर्ल्ड मैप में ओशन कौन कौन से हैं आपको याद होगा, ठीक है, ओशन कौन से हैं यहाँ पर, ठीक है, कॉन्टिनेंट कितने हैं, ठीक है। दैट आफ्टर फिर हम लोगों ने यहाँ पर एशिया को पूरी तरीके से डिकोड किया, आपको याद होगा मैंने एशिया कवर करवा दिया। फिर यहाँ पर मैंने अफ्रीका करवाया आज आपको, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें। फिर यहाँ पर हम लोगों ने नॉर्थ अमेरिका देखा। तो इस तरीके से हम लोग ऐसी सीरीज़ को आगे चलाते रहेंगे। यहाँ पर हम लोगों ने कनाडा को बहुत बारीकी से देखा, ठीक है। एक और चीज़ रह जाती है यहाँ पर, कनेडियन शील्ड। देखो जैसे मुझे याद आएगा वैसे मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये जो पूरा रीज़न है, ध्यान सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं कनेडियन शील्ड में, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, ये जो पूरा रीजन चल रहा है यहाँ पे, ये वाला, ठीक है, इसको बोलते हैं कनेडियन शील्ड। कनेडियन शील्ड, जैसे कि हमारे यहाँ पर जो डेक्कन वाला पोर्शन है जो कि इग्नियस रॉक से बना है, ये भी इग्नियस रॉक से बना है, ये भी इग्नियस रॉक से बना हुआ है, ये ध्यान सुनिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व में यहाँ पर अगर हम लोग बात कर लें, ठीक है, अगर यूरेनियम की बात करते हैं, किसकी, यूरेनियम की, तो ऑस्ट्रेलिया के पास सबसे ज़्यादा है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया। फिर यहाँ पर आया था सर कजाकिस्तान, और फिर यहाँ पर आया था सर कनाडा। तो ये सारे देश हैं जिनके पास में काफ़ी अच्छी मात्रा में आपको क्या मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा आपको, यूरेनियम मिल जाएगा। कनेडियन शील्ड बहुत हार्ड रॉक्स हैं यहाँ पर, ठीक है, बहुत बहुत हार्ड रॉक्स हैं। और ये पूरा एरिया अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं यहाँ पर आपसे बोलूँ, इस पूरे एरिया में आपको ज़्यादातर ये जो ऊपर वाला एरिया है यहाँ पे आपको 40 परसेंट, ठीक है, कोन ट्रीज मिलेंगे। जो कोन ट्रीज होते हैं, पाइन ट्रीज होते हैं, ठीक है, पाइन ट्रीज जिसको बोलते हैं हम लोग, चीड़ के पेड़, ठीक है, जो चीड़ के पेड़ होते हैं, जो ऐसे कोनिकल होते हैं ना, ऐसे ऐसे एक्समस ट्री जैसे, ठीक है, ऐसे वो चीड़ के पेड़ मिलते हैं क्योंकि बर्फ़ बहुत गिरती है ना। आई होप यहाँ तक क्लियर है, टुंड्रा वाला एरिया है, ऑब्वियस सी बात है। चलो क्लियर हुआ। और चीड़ के पेड़ होने की वजह से यहाँ पर ज़्यादातर जो कागज़ बनाए जाते हैं, तो अपने न्यूज़पेपर के जो पेपर्स होते हैं, न्यूज़ प्रिंटिंग जो होती है उसके लिए बहुत फेमस है ये एरिया, प्रिंटिंग, न्यूज़ प्रिंटिंग के लिए बहुत फेमस है। तो देखो कितनी सारी चीज़ें हम लोगों ने क्या देखा, कितनी सारी चीज़ें हम लोगों ने कवर अप करी। जल्दी से आइएगा फटाफट सभी लोग, जल्दी से आइएगा।
हम्म फिर यहाँ पे हम लोगों ने कनाडा देख लिया, यूएसए देख लिया। मेरा क्वेश्चन है अलास्का कितने एक तो स्टेट है यूएसए यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका है, तो how many states are there, ठीक है, एंड लेटेस्ट जो बना होगा वो कौन सा था, ठीक है। आफ्टर हम लोगों ने मैक्सिको देखा। बहुत सारे क्वेश्चन भी किए हैं, उन सारे क्वेश्चंस को कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करिएगा, कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करिएगा और यहाँ पर बताइएगा। तो चलिए अधिक जानकारी के लिए आप जुड़ सकते हैं मुझसे G S G A with Sanjay sir के साथ में, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या भाई गाइडेंस प्रोवाइड होता है, किसी भी तरीके से आप कोई भी कोई क्वेश्चन आपको पूछना हो, ठीक है। फटाफट इस वीडियो को जितना हो, जितने दोस्तों के पास हो उतने को शेयर करना, ताकि यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारी मेहनत भी सफल हो। जो मैं इतने कंटेंट, इतनी सारी चीज़ें डिटेल में आपको पढ़ा रहा हूँ। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाई, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, नेक्स्ट टाइम मुलाकात करते हैं। Thank you, thanks lot, God bless you all, bye bye.